मैं confused जरूर से था कि गदर को फिर से थियेटर में देखू या नहीं मतलब मैंने सोचा कि 22 साल के बाद उसी फिल्म को उसी कहानी को फिर से थियेटर में जागर देखने का क्या ही मतलब जिसको हम इतनी बार देख चुके हैं हमको सब कुछ पता है उस फिल्म के बारे में और भाई साब सबसे बड़ी बात थियेटर आदे से जादा भरा हुआ था और जब वो अश्रफ अली वाला डायलोग आया क्या माहोल था थियेटर के अंदर यार वो सारी यादों को मैंने फिर से जी लिया ऐसा लगा जब 22 साल पहले गदर को देखा था थियेटर के अंदर गदर फिल्म के अंदर स्टोरी, कास्ट, स्क्रीन प्ले, सिनेमेटोग्राफी, म्यूजिक सब कुछ अप्टु दे मार्क था और ये एक ऐसा क्रियेशन बन गया था जिसको हम कितनी भी बार देखे मन नहीं बरता है और थियेटर के अंदर गदर को फिर से रिलीज करने का फ फिल्म के सौंग्स और डायलोक्स का लेवल भी गदर जैसा होना जरूरी है और सबसे ज़ादा इंपोटन्ट गदर टू के अंदर विलन का पफामस लेवल अमरिश पूरी सर जैसा होना जीए जो कि टफेस्ट टास्क रहेगा उस एक्टर के लिए क्योंकि गदर फिल्म के तारा सिंग का जो हिरोईजम है इसलिए उबर का दिख रहा है क्योंकि अश्रफ अली का किरदार और एक्टर दोनों बहुत सदा स्ट्रॉंग थे और बात करूं तो गदर फिल्म को फिर से थेटर में जाकर देख सकते है वर्थ वाचिंग है पूरा मजा आएगा अगर आप आपने देख लिए गदर फिर से थेटर में जाकर तो आपका क्या एक्सपिरेंस रहा प्लीज कमेंट करके बताना सीव सुने नेक्स वीडियो बाई टेकर एंड जैहिंद